और वो परमात्मा की कृपा है, उनकी बुद्धि में, उनके हृदय में परमात्मा ही प्रेरित हुए, प्रेरणा दी भगवान ने, और वो सीधे ही रुक्मणी के महल की ओर चले गए। वहीं पर भगवान श्री कृष्ण थे। प्रेमी को प्रेमी खींच लेता है, लेकिन रुक्मणी जी का, रुक्मणी जी के महल में प्रवेश करना तो और भी कठिन बात है। सात दरवाजों को तो शायद कोई भी पार कर ले, लेकिन रुक्मणी जी तो पटरानी है भगवान की, प्रधान पटरानी है अष्ट पटरानियों में। उनके महल के दरवाजे पर जरूर द्वारपाल और भी मजबूत खड़ा है। उसने तो रोक दिया कि ठहरो, तुम कौन हो और किससे मिलने के लिए यहां आए? बोलो भैया मेरा नाम सुदामा है, मैं सुदामापुरी से आ रहा हूं, पोरबंदर से। मैं कृष्ण से मिलना चाहता हूं। कृष्ण से? सीधा सीधा नाम लेते हो, द्वारकाधीश नहीं कहा जाता तुम्हारे मुख से? भैया क्या बताऊं, कृष्ण मेरा मित्र है, तो मित्र को नाम लेकर नहीं बोलूं तो कैसे बोलूं? मित्र है, क्या पागल हो गया है, क्या भंग पी के आया है ब्राह्मण? नहीं, मैं कभी भंग नहीं पीता, मेरा मित्र है, मैं आपसे क्यों झूठ बोलूं? द्वारपाल थोड़ा सा भ्रमित हुआ कि शायद हो शायद ना हो, चलो मैं पूछता हूं जाकर के द्वारकाधीश को। द्वारकाधीश को जाकर पूछा, द्वारकानाथ आपके दर्शन को एक ब्राह्मण आया है, वो कहता है कि मुझे कृष्ण से मिलना है, आपका नाम लेता है सीधा, और ये भी कहता है कृष्ण मेरे मित्र हैं। उसके तन पर ना तो कोई झब्बा है, पांव में चप्पल नहीं है, बिवाइयां फट रही हैं, खून टपक रहा है, मरा गिरा सा कहता है मेरा नाम सुदामा है, जाके कहो मैं कृष्ण से मिलने आया हूं, कृष्ण मेरा मित्र है। द्वारकाधीश को थोड़ा आनंद मिला कानों से सुनकर सुदामा का नाम। उन्होंने कहा, द्वारका द्वारपाल एक बार फिर से कहो कौन आया है दरवाजे पर, क्या नाम बतलाता है?
बोले द्वारकानाथ सुदामा। बोले एक बार फिर कहो, क्या नाम बतलाता है वो ब्राह्मण? द्वारकानाथ वो कहता है मेरा नाम सुदामा है। बस भगवान सुदामा को एक ऊंची अलाप लगाई सुदामा के लिए। सुदामा और भाग लिए सुदामा को मिलने के लिए। उनके मुकुट, कांधे का पीतांबर गिर गया जमीन पर, होश नहीं, दौड़े दरवाजे की ओर और जाके अपने मित्र को गोदी में भर लिया और रोमांचित होकर आंखों से आंसू बहने लगे। सुदामा, मेरे मित्र सुदामा, ये तुमने क्या हालत बना रखी है। काफी देर तक चिपटे रहे सुदामा के शरीर से। जब एक ओर से बलराम जी आ रहे थे तो उन्होंने कृष्ण जी के कांधे पर हाथ रखा कि कृष्ण क्या बात है। तब कृष्ण जी को थोड़ा सा आंसू समेटे और होश में आए कि भैया ये ये मेरा मित्र है सुदामा, मैं और सुदामा, आप और सुदामा, हम सब एक साथ पढ़ते थे उज्जैन नगरी में। सुदामा जी को अंदर ले गए, उनके चरण धोए। चरण धोने के लिए रानियां पानी लेकर आई झाड़ियों में, लेकिन भगवान ने अपने नेत्रों में से चुचाने वाले अश्रुओं से ही सुदामा जी के चरण धो दिए। इतने अश्रु निकले भगवान के, प्रेम उमड़ पड़ा कि मेरा भक्त, कांटे चुभे हुए थे इधर उधर छोटे मोटे पांव में, सब निकाले, सुंदर भोजन करवाए, रुक्मणी जी की सेज पे उनको बिठाया। रात भर भी रुक्मणी जी की सेज को ही, जो लक्ष्मी की सेज है, रुक्मणी जी साक्षात लक्ष्मी का अवतार है। लक्ष्मी जी की सेज पर सुदामा एक कंगाल ब्राह्मण को उन्होंने बिठाया, पूजन किया, आरती की, भोजन कराया। जब सुदामा लेट लेटने लगे तब उनके चरण दबाने लगे सुदामा जी और पूछने लगे, कोई हमारी पुरानी बात कहो सुदामा, जब हम मुनि जी के आश्रम में थे तो आपस में बात करते हैं गुरु जी के स्थान की। जैसे प्रभात हुआ, सुदामा को विदा कर दिया, कुछ नहीं दिया, एक फूटी कौड़ी भी नहीं दी। सुदामा बड़ा प्रसन्न था, जा रहा है अपने घर की ओर, प्रसन्न होता हुआ, नाश्ता गाता हुआ, क्या मेरे प्रभु कितने कृपालु हैं, देखो मुझे इतना सत्कार सम्मान किया, इतना प्रेम किया, लेकिन उनको मालूम है कि मैं कुछ धन दौलत दूंगा मेरे मित्र को तो ये अपनी शुद्ध भक्ति से कहीं भ्रमित होकर माया में न चला जाए, मुझे देखो कुछ नहीं दिया। बहुत आनंदित हो, होता हुआ सुदामा आया। सुदामा जी अपने घर आ गए। सुदामा जी घर तो आ गए, लेकिन जब घर के दरवाजे को देखा तो दरवाजा तो है नहीं वहां पर, ना ही उनका घर है। भगवान की लीला को पहचानना बड़ा मुश्किल है। श्रीमद् भागवत गीता के ऊपर श्रद्धा जिनकी है और भगवान के ऊपर जिनकी श्रद्धा है, वो इन कथाओं को जानते हैं, पहचानते हैं। सुदामा जी के घर की जगह एक सुंदर महल खड़ा हो गया रात रात में। क्या नहीं हो सकता? जब भगवान के इशारे से सोने की द्वारकापुरी बन सकती है, विश्वकर्मा जी निर्माण करने आ सकते हैं समुद्र के बीचों बीच, तो सुदामा का भी एक सुंदर महल खड़ा हो सकता है, चार मंजिल का, छह मंजिल का। लेकिन सुदामा जी तो परेशान और व्याकुल हो गए कि मेरा घर आखिर गया कहां? क्या मैं किसी दूसरे गांव में तो नहीं चला आ, चला आया हूं? गांव तो वही है, लोग वही हैं, जाने पहचाने। ठीक है, मैं पूछता हूं। तो एक आदमी से पूछा कि भैया सुनो, यह मेरी एक झोंपड़ी थी, उसका क्या हुआ? क्या मैं सही हूं ये कहकर? यह मेरा एक घर छोड़ के गया था, मैं मेरे मित्र से मिलने गया था, एक मेरी पत्नी थी सुशीला, वो भी नहीं नजर आ रही है। बस वो पूछ ही रहा था, इतनी देर में तो ऊपर से, महल के ऊपर से सुशीला ने आवाज दी, अजी सुनो, भ्रमित मत हो, यह आपका ही घर है, मैं आ रही हूं, ठहरो। कुछ सखियों के साथ में सुशीला आई और सुदामा जी को महल में ले गई। यह आपका घर है, यह आपके मित्र की देन है।
सौगात दी कि नहीं उनको आपने? सुशीला, मेरे मित्र बहुत अच्छे हैं, उन्होंने मेरे, मैंने बहुत छुपाया, मैं बहुत शर्मता था कि कैसे ये चावल के टुकड़े और इतने बड़े सोने की द्वारका में रहने वाले मेरे मित्र को दूं, लेकिन उन्होंने जबरदस्ती मुझसे छीन लिए और मुट्ठी भर भर के खाने लगे। सुशीला बोली, उसी का ये परिणाम है, आपने उनको तीन मुट्ठी चावल दिए थे, उन्होंने ये इतना सुंदर महल हमको दे दिया। भगवान परम दयालु हैं, अपने भक्तों पर कृपा करते हैं, जो उनकी शरण में आते हैं उनको शरण देते हैं। भगवान Shri कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि दुराचारी व्यक्ति भी कोई मेरी शरण ले और मेरा भजन करे तो वह भी साधन भक्ति में प्रवेश करता है और एक दिन मुझे प्राप्त कर लेता है। क्षिप्रम भवति धर्मात्मा शश्वत शांतिम निगच्छति कौन्तेय प्रतिजानी न मे भक्ता प्रयच्छति। हे कुंती नंदन, ये घोषणा कर दो कि मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होता। कैसे होगा? जिसको भगवान स्वयं रक्षा करना चाहते हैं उसका नाश भला कैसे होगा? नैमी भक्ता प्रणश्यति क्षिप्रम भवति धर्मात्मा। शीघ्र ही ऐसा दुराचारी व्यक्ति भी जो मेरी शरण लेता है वो महात्मा हो जाता है, महान आत्मा। शाश्वत शांति निगच्छति, और उसको शाश्वत शांति की प्राप्ति हो जाती है, यानी वैकुंठ प्राप्त हो जाता है। मेरे भक्त को मेरा धाम प्राप्त हो जाता है। इस नौवें अध्याय के अंतिम श्लोक में भगवान सुंदर बात कह रहे हैं। अर्जुन को कहते कि मनमना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु। हे अर्जुन, तू मेरा भक्त बन, तू मेरा भक्त बन, मुझे प्रणाम कर, मेरा पूजन कर। भगवान अपनी प्राप्ति के साधन बतला रहे हैं हमें और अर्जुन को कि भगवान को प्रणाम करना चाहिए। अहंकार बोलता है कि भगवान को हम क्यों प्रणाम करें, हम जानते भी नहीं कौन भगवान है।
हमारा क्या उनसे रिश्ता है, क्यों हम प्रणाम करें? तो ये अहंकार ऐसे सवाल उठाता है। भगवान का और हमारा शाश्वत संबंध है। भगवान हमको नहीं भूले, लेकिन हम उनको भूल जाते हैं माया से भ्रमित होकर। तब इस संसार में फंसते हैं, जन्म मरण जरा व्याधि के चक्कर में भ्रम घूमते हैं। जैसे तेली का बैल कोल्हू के चारों तरफ चक्कर लगाता है, तेली के बैल की आंखों पर पट्टी बंधी रहती है काले रंग की, आपने कभी देखा हो तो। आजकल शायद सिस्टम उठ गए हों, लेकिन 40 साल पहले भी जाओगे, आज भी कहीं होंगे। तो तेली का बैल घूमता है, घानी चलती रहती है, कोल्हू चलता रहता है, और उसमें सरसों या तिल्ली जो भी डालोगे तेल निकल निकल के बर्तन में भरता रहता है। लेकिन वो तेली के बैल के आंखों पर काली पट्टी बंधी होती है, और एक बार उसको मालिक थोड़ा हलकारा मार देता है, चल चल नाटी, तो बेचारा घूमता रहता है, घूम। फिर तेली चाहे किधर भी बैठा हो, उसका मालिक थोड़ा डंडा को खटखटा देता है, तो यही समझता है कि मेरे पीछे ही है, कभी मारने दे, और वो चलता रहता है, चलता रहता है। फिर कभी बैल रुके तो थोड़ा सा और डंडा खटखटा देता है, फिर वो, क्योंकि उसकी तो आंखों पर पट्टी है, वो देख नहीं पाता कि मालिक मेरे पीछे नहीं है, कहीं दूर बैठ के कभी-कभी डंडा बजा देता है जमीन पर, तो मैं थोड़ा डर जाता हूं, फिर चलने लगता हूं। तो आंखों पर काली पट्टी बंधी हुई है, यही भ्रम है, यही माया है, यही अंधकार है, तम है, ये संसार में भटकाता है। यदि कोई ज्ञानी पुरुष आपकी आंखों से काली पट्टी हटा दे तो आपको सभी कुछ दर्श दिखने लगेगा, जैसा है वैसा दिखने लगेगा। अंगूर है तो अंगूर दिखाई देगा, एप्पल है तो एप्पल दिखाई देगी, संतरा है संतरा दिखाई देगा। आपको मति भ्रम नहीं होगा कि अंगूर कौन सा है, संतरा कौन सा है। वस्तुएं जैसी हैं वैसी दिखाई देने लगेंगी। तो फिर आपको यह भी दिखाई देने लगेगा कि मैं ये शरीर नहीं हूं, आत्मा हूं।
तब आपको भगवान का थोड़ा स्मरण होगा, उनकी याद आएगी। ये ज्ञान की बात है। भगवान को प्रणाम क्यों करें? भगवान को हम जानते भी नहीं, ये अहंकार की बात है। भगवान को नहीं जानते लेकिन जल तो पीते हो, तो कम से कम इतना तो सोचो कि ये जल आता कहां से। आप कहोगे, न्यूयॉर्क वाले कहेंगे कि हडसन रिवर से आता है जी, तो मैं पूछता हूं कि हडसन रिवर में कहां से आता है जी? तो आप कहेंगे बरसात का पानी है, बरसात बरसती है, भर जाता है। लेकिन मैं कहूंगा कि बरसात बरसाता कौन है? क्या कोई देश का प्रेसिडेंट या कोई साइंटिस्ट या कोई पैसे वाला धनी आदमी? कौन बरसाता है इस बरसात को? कौन चलाता है ये सुंदर वायु? हवा बह रही है, बरसात हो रही है, सुंदर गेहूं, चावल, फल, फ्रूट पक रहे हैं, हम जल पीते हैं, सुंदर स्नान करते हैं। ये सब किसकी कृपा है? कोई तो है जिसको आप नहीं जानते बेशक, लेकिन इतना तो मालूम होना चाहिए कि कोई है जो ये चावल बनाता है, हमको बनाता है, हमारे बच्चों को बनाता है, जिसने ये चांद, सूरज, तारे बनाए हैं, उनको इतना नियमित ढंग से चलाता फिराता है कि एक दूसरे से एक दूसरा ग्रह उपग्रह टकराता नहीं, और हमारा जीवन बड़े प्रसन्नता से चलता है। कोई तो है जरूर जो आपके जन्म का और मरण का कारण है, वो कृष्ण है, वो परमात्मा है, परमेश्वर है। तो ये ब्रह्मजाल जब तक आंखों के सामने रहेगा तो हमको, हम असमंजस में पड़े रहते हैं। जैसे कोई चौराहे पे खड़ा हुआ आदमी दिशा भूल हो जाता है, इधर जाऊं या उधर जाऊं। लेकिन कोई ज्ञानी आदमी जो जानने वाला है इस बात का, वो मिल जाए और बोले भैया इधर मत जाओ, इधर जाओ किधर भी, लेकिन देखो इधर जाओगे तो काले नाग फुंकार रहे हैं, इधर जाओगे तो अंधकूप है, उधर जाओगे तो दलदल है। एक रास्ता है जो साफ और सीधा सुथरा, साफ सुथरा है, उस रास्ते पर जाओ।
तो आपका भ्रम दूर हो जाए। तो ऐसा कोई भगवान का कोई शुद्ध भक्त होना चाहिए, महात्मा होना चाहिए, जो आपका मार्गदर्शन करे, आपको मार्ग बतलाए। तो आप चलते चलते शनै शनै पिपील का सौ योजन कथा, चलते चलते चींटी भी सौ योजन कहते हैं बारह सौ किलोमीटर को चली जाती है, बारह सौ किलोमीटर नहीं जा सकती। चींटी की रफ्तार बहुत धीरे होती है, लेकिन वो सने सने धीरे धीरे सौ योजन गता सौ योजन चली जाती है बारह सौ किलोमीटर। तो आपको तो भगवान ने मनुष्य बनाया है, चींटी नहीं बनाया। आप भगवान का ध्यान भजन कीर्तन करते हुए भगवान के परम धाम वैकुंठ इटर्निटी में प्रवेश कर सकते हैं, जा सकते हैं। वहां शाश्वत शरीर की आपको प्राप्ति हो सकती है, जिसमें जन्म मरण जरा व्याधि व्याप्त नहीं होती, इनसे छुटकारा हो जाता है सदैव के लिए भौतिक संसार से। और आपकी आत्मा इटर्निटी को प्राप्त करती है वैकुंठ जगत के भगवान के प्रेमी भक्त के।
उनसे पुलिस को फ़ोन कर रही थी। मेरे फ़ोन से?